हेलो दोस्तों, मैं बहुत समय पहले जब कुछ अंग्रेज़ फ़ोटोग्राफ़र्स की फ़ोटो देखता था तो उसमें बैकग्राउंड के साथ बड़ा स्मार्टली प्ले किया होता था और हम लोग जब बैकग्राउंड को चेंज करने की कोशिश करते थे एडिटिंग के समय तो वो हो नहीं पाती थी। फिर धीरे धीरे जब मैं इतना सक्षम हो गया तो मैंने एक बड़े राउंड पैन में ऐसी एक वॉल बनाई है बैकग्राउंड के लिए। और मैं इसको मैजिक वॉल ही बोलता हूँ या photography वॉल बोलता हूँ। और ये सर्कल में है, इसीलिए घोड़ा जब भागता है तो उसको डिस्टरबेंस नहीं होती। और इस वॉल के साथ जो फ़ोटोज़ बनती हैं, वो कमाल की होती हैं क्योंकि बैकग्राउंड जब आप घोड़ों में प्ले करते हो बैकग्राउंड में तो बालों में और पूंछ के बालों में बड़ी दिक्कत आती है। और कई बार फ़ोटो बहुत अच्छी होती है तो पीछे इस तरह के राउंड पैन के पाइप्स आ जाते हैं या कोई पेड़ आ जाते हैं या ऐसी कोई जाली आ जाती है तो वो फ़ोटो में वो वैल्यू नहीं रहती जो प्लेन बैकग्राउंड वाले फ़ोटोज़ में होती है। सो मैं आप लोगों के साथ कुछ फ़ोटो शेयर ज़रूर करना चाहूँगा और मेरे दूसरे जो फ़ोटोग्राफ़र भाई हैं, अगर वो शूट के लिए ये वॉल चाहते हैं तो उनको भी welcome है, वो अपने सब्जेक्ट को यहाँ ले आएँ और वो भी फ़ोटोग्राफ़ी कर सकते हैं। और या लोग जो स्पेशल इस तरह की फ़ोटो चाहते हैं तो उनके लिए भी हमारा ये जो लॉन्ग राइडर रेंच स्टूडियो है, वो रेंट के लिए या फ़ोटोग्राफी के लिए अवेलेबल है, ओनली फॉर हॉर्सेस। क्योंकि इस तरह की बैकग्राउंड आप जब बनाते हो तो उसको बनाना आसान काम नहीं है। सो ये जगह हम लोग प्रोवाइड कराएँगे। यहाँ पे फ़ोटो शूट्स भी आप अपने घोड़ों का करा सकते हो। हमारे पास छोड़ जाइए और एक हफ़्ते बाद अपने घोड़े को ले जाइए। क्योंकि नॉर्मली जब हम फ़ोटोग्राफी किसी के घर जाके करते तो एक ही शाम का समय होता है और ज़रूरी नहीं कि उस दिन आपके घोड़े का मूड अच्छा हो। सो हम लोगों ने उसके लिए ये रास्ता ढूंढा है कि हम लोग यहाँ स्टूडियो पे उसकी photography डिफरेंट लोकेशंस पे डिफरेंट टाइम्स के टाइम पे करके एक पैकेज के रूप में आप लोगों को दे देंगे। ज़्यादातर क्या होता है कि शॉर्ट समय में किसी दिन किसी घोड़े का बिल्कुल ही मूड नहीं होता और फ़ोटोग्राफ़र के लिए वहाँ रहना मुश्किल होता है और सामने वाले को अब बड़ी पेमेंट दे के फ़ोटोग्राफ़र को बार बार बुलाना पड़ता है। तो अगर पर्टिकुलर आप किसी एक घोड़े की प्रमोशन चाहते हो तो उसके लिए हम लोग ये पैकेज है कि हैंडलर भी हमारा, ग्रूमिंग भी हमारी और जगह भी हमारी। बस आप घोड़े को हमारे पास टेबल करेंगे और आपको एक हफ़्ते के बाद उसके वीडियोज़ और फ़ोटोज़ के साथ एक पैकेज के रूप में वो घोड़ा आपको बिल्कुल ही नए रूप में, नए अवतार में मिल जाएगा। Thank you very much दोस्तों।